जोहार, नमस्कार। आप देख रहे हैं Local Khabar और मेरा नाम है सुभाष शेखर। यास चक्रवात का असर पूरे झारखंड में है। पिछले दो दिन से लगातार बारिश हो रही है और सरकार द्वारा खास निर्देश दिया गया है कि इस दौरान सभी अधिकारी सभी तरह के सिस्टम को चुस्त दुरुस्त रखें और खासकर बिजली विभाग को निर्देश दिया गया है कि कहीं भी बिजली की समस्या उत्पन्न नहीं हो। बावजूद इसके अगर देखा जाए तो शहर में बिजली गुल रही हो रही है। आपको शिकायत है तो निश्चित रूप से आपके यहाँ जो भी सिचुएशन है कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। और अब बात करते हैं गांव की। गांव में बिजली की जो स्थिति है वो उसका आप कल्पना नहीं कर सकते हैं, सोच नहीं सकते हैं। अगर वहाँ पर बिजली चली गई तो आगे कब आएगी आपको पता नहीं है, कितने दिनों बाद आएगी आप उसकी कल्पना नहीं कर सकते हैं। ऐसे ही एक गांव है चिटोडीह। दो दिन पहले ट्रांसफार्मर खराब हो गया। यहाँ पर के लोगों ने, ग्रामीणों ने अधिकारियों को इसकी लिखित सूचना दी। अब तक वहाँ पर बिजली वापस नहीं लौटी है। हमने अधिकारियों से बात की फ़ोन पर, उन्होंने ये बताया कि हमें सूचना मिली है लेकिन हमारे पास अभी स्टॉक नहीं है और बिजली कब हम वहाँ पर सुचारू रूप से चालू कर पाएंगे इसके बारे में हम नहीं बता सकते हैं। इस अधिकारी से हमने क्या बात की आप खुद सुन लीजिए।
वो पहले से शायद जला हुआ है, उसकी है जानकारी हमको चिटोडीह का। वो जला हुआ है, वो ट्रांसफार्मर का सारा पेपर भी पास किया हुआ है, लेकिन चूंकि स्टोर से अभी अवेलेबल नहीं हो पाया इसलिए हम लोग बदल नहीं पाए हैं।
अच्छा। हम्म।
जैसे ही अवेलेबल हो जाएगा then and there बदल देंगे।
क्या दिक्कत है सर इसमें?
ट्रांसफार्मर वहाँ से अभी नहीं उपलब्ध हो पाया, जहाँ से उपलब्ध होना है वहाँ से उपलब्ध नहीं हो पाया है, क्योंकि स्टोर तो एक ही है ना, वहीं सारे जगहों को मिलता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो नेचुरली है कि कई जगहों पे काफी जला हुआ है तो वो बदला जा रहा है, इसलिए शायद नहीं मिल पाया होगा। वो जैसे ही मिल जाएगा वहां से हम लोग बदल देंगे, उसका सारा पेपर वगैरह बना हुआ है, जैसे ही मिलेगा बदल जाएगा।
अ, क्योंकि जब शहर में कहीं ट्रांसफार्मर की जरूरत पड़ती है विद इन our लग जाती है, लेकिन गांव में इतना वक्त क्यों लग जाता है?
नहीं, चित्तौड़ी के लिए बात हुई है हमारी हमारे वरीय पदाधिकारियों से,
हाँ।
वो लोग आश्वस्त भी किए हैं सर लोग कि आपको ट्रांसफार्मर देंगे, लेकिन होता क्या है कि जब चित्तौड़ी में मिलने की बात आती है तब तो पता चलता है कि एक चित्तौड़ी है तो कहीं और शहर में दो चार ट्रांसफार्मर जल गया है, जो कि कहीं पर शहर में कोई अपने इम्पोर्टेंट प्लेस में कहीं जल गया कहीं।
हम्म।
तो अब चित्तौड़ी के बारे में अपनी उतना बात कर सकते हैं हमारे सीनियर अफसर से, मिलेगा जैसे ही बदल देंगे।
अ, कितना वक्त लग सकता है सर?
देखिए, वो ऐसा नहीं है कि अब वक्त की कोई बात नहीं है, मिलने को बुंडू में भी हम लोग घंटों में बदले हैं, लेकिन अभी थोड़ा सा चूंकि ज्यादा जल रहा है चारों तरफ ये बारिश के वजह से, अब लेने का स्थान एक ही है, इससे थोड़ा सा वहां पर दबाव बना हुआ है।
हम्म हम्म हम्म
नहीं नहीं बता तो रहे हैं आपको कि
चिटोडी एक चिटोडी एक गांव का जगह है, वहां पर किसान रहते हैं, खेती बाड़ी का समय है और बिजली से खेती बाड़ी भी अभी निर्भर करता है।
हाँ,
इतना वक्त क्यों लग रहा है?
वही बता रहे हैं आपको कारण कि चूंकि अभी जहाँ बनता है ट्रांसफार्मर रिपेयर होता है टी आर डब्ल्यू में, वहाँ पे दबाव ज्यादा आया हुआ है, इसलिए थोड़ी सी मिलने में देर हो रही है।
हम्म हम्म
अदरवाइज बुंडू में भी हम लोग का सुबह जला है तो शाम तक लग गया है, तो जिससे चलते जो है, और अभी चूंकि बारिश का मौसम है तो ट्रांसफार्मर रिपेयर में थोड़ा समय ज्यादा लग जाता है,
हम्म हम्म
उसका इंसुलेशन वगैरह तो डेवलप होने में, मैंने टेक्निकली उसमें जो है थोड़ा सा ज्यादा समय लगता है।
गांव के लिए फिलहाल बिजली होना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि कोरोना संक्रमण का समय है, वैक्सीनेशन का दौर शुरू हो चुका है और ख़ासकर यहाँ की सरकार जो है फोकस गांव के लिए की है। और अभी जो अठारह प्लस लोगों के लिए जो वैक्सीनेशन के लिए जो स्लॉट बुकिंग है वो सिर्फ ऑनलाइन हो रही है। तो आपके पास अगर मोबाइल चार्ज है तभी आप स्लॉट बुक कर पाएंगे, वैक्सीन लगा पाएंगे। तो इन सभी अगर ऐसी लचर व्यवस्था गांव में रही तो लगा लिए लोग वैक्सीन और लगा कर लिए स्लॉट बुकिंग, तो इस चीज़ को सुधारने की ज़रूरत है। अब बात करते हैं शहर की। अशोक नगर रांची का सबसे बड़ा पॉश इलाका है। यहाँ पर आई ए एस, I P S जैसे बड़े बड़े अधिकारी रहते हैं। यहाँ पर कभी कभार ही बिजली जाती है। यहाँ पर चाक चौकस व्यवस्था है। यहाँ पर किस तरह का इंतजाम है, यहाँ के जो अधिकारी हैं इससे हम बात किया, इन्होंने क्या बताया ये भी आप सुन लीजिए।
तो एक चीज जानना चाहते हैं, अगर कहीं से अगर ट्रांसफार्मर बदलने की जरूरत महसूस होती है तो कितने देर में आप बदल सकते हैं?
हाँ,
आपके पास कितना स्टॉक है ट्रांसफार्मर का?
स्टॉक यहाँ सर्कल ऑफिस में है पूरा, स्टोर में रखा हुआ है, वो तो इमीडिएटली चेंज हो जाएगा, तीन चार घंटे लगेंगे वो करने में, वो चेंज हो जाएगा।
कोरोना से लड़ना है और वैक्सीनेशन के लिए गांव में फोकस करना है तो गांव में शहरों जैसी सुविधा होनी चाहिए। अगर बिजली की शिकायत आती है, कहीं बिजली गड़बड़ी होती है, तो शहर में जिस तरह से कुछ ही घंटों में बिजली ठीक की जाती है, उसी तरह से गांव के लिए भी इंतजाम होना चाहिए और सरकार को इस ओर जल्द ध्यान देने की जरूरत है। बाकी अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए Local Khabar.